हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं Attorney Woo के एपिसोड 15 की। एपिसोड शुरू होता है एक कंपनी राउंड में एक एम्प्लॉय जिन पियो काम कर रहा होता है, तभी उसको एक ईमेल आता है। जब वो उस अटैचमेंट फ़ाइल को डाउनलोड करता है तो बाद में उसको रियलाइज़ होता है कि उसने क्या डाउनलोड कर लिया। वो एक मालवेयर था जिसकी वजह से मिलियंस ऑफ यूज़र्स के फाइनेंशियल रिकॉर्ड हैक हो गए थे। इस हैकिंग को स्पीयर फिशिंग कहा जाता है। हैनबटा में दिखाते हैं young woo jun hoo का वेट कर रही थी और जैसे ही jun hoo उसकी तरफ देखता है वो अपना मुंह छिपा के वहाँ से भाग जाती है और हॉस्पिटल में अटॉर्नी जुंग से मिलती है जो अपनी सर्जरी के लिए जा रहे होते हैं। हैनबटा लॉ फर्म में राउंड कंपनी के सीईओ आते हैं। राउंड एक बहुत बड़ी कंपनी है, अप्रॉक्स 40 मिलियन लोग इसे यूज़ करते हैं जो कि साउथ कोरिया की 80% पॉपुलेशन है। कंपनी को पता भी नहीं चला कि ये मेलवेयर है क्योंकि वो डॉक फॉर्मेट में था। पुलिस का कहना था कि ये हैकिंग नॉर्थ कोरिया के आरजीबी ग्रुप ने की है, तो इसलिए हैकर को ढूंढना भी बहुत मुश्किल काम था। और क्योंकि 40 मिलियन यूज़र्स का डेटा कॉम्प्रोमाइज़ हो गया था तो इसके चक्कर में कंपनी पर 300 बिलियन वॉन का फ़ाइन लगा दिया जाता है। फिर दिखाते हैं इस केस को अटॉर्नी जैंग हैंडल कर रहे हैं क्योंकि अटॉर्नी जुंग हॉस्पिटल में है। अटॉर्नी जैंग कहते हैं कि पहले भी इस टाइप के केसेस हुए हैं, कंपनीज़ को काफ़ी लोग कई बार हैक कर लेते हैं और जिसकी वजह से डेटा कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, बट उस कंडीशन में मैक्सिमम 100 मिलियन वॉन तक का फ़ाइन दिया जाता है। इस बार इतना ज़्यादा फ़ाइन क्यों लिया जा रहा है? तो young woo पॉइंट आउट करती है कि अभी रिसेंटली ही ये लॉ चेंज कर दिया गया है जिसकी वजह से अब कंपनी पर 3% कंपनी की नेटवर्थ का चार्ज लग सकता है, इसलिए ये फ़ाइन एक्सेप्टेबल है। बट अटॉर्नी जैंग young woo की बातों पे ध्यान नहीं देते और वो कहते हैं कि हम तुम्हारा केस बहुत अच्छे से संभाल लेंगे और हम ही जीतेंगे। लंच टाइम में दिखाते हैं चोइसी यून और अटॉर्नी क्यून एक साथ लंच कर रहे होते हैं और तभी चोइसी यून कहती है कि जुनू कैसे अकेला बैठा है, अब उसका young woo से ब्रेकअप हो गया तो क्यों ना हम उसके पास चले। और तभी अटॉर्नी क्यून कहता है कि उसकी चिंता मत करो क्योंकि जुनू के पास काफ़ी सारी लड़कियाँ आके बैठ जाती हैं। young woo अकेले ही लंच कर रही थी तो चोइसी यून उसके पास जाती है, उसको डांट रही होती है कि young woo को तुमने कोई एक्सप्लेनेशन भी नहीं दिया, प्रॉपर रीज़न भी नहीं दिया, ब्रेकअप क्यों कर लिया। तो उससे पूछ लेती कि मुझे बताओ क्यों ब्रेकअप करा, बट young woo उसको कुछ ढंग से बताती नहीं है और वो कहती है कि अभी हम ऑफिस में हैं तो हम प्राइवेट बातें नहीं कर सकते हैं। चोइसी यून कहती है कि ये तो लंच टाइम है, इस टाइम हम बातें कर सकते हैं। और तभी young woo टाइम देखती रहती है, जैसी टाइम ख़त्म हो जाता है लंच का, फिर वो एकदम से कह देती है कि अब तो लंच टाइम ओवर हो गया, अब हम ये बात नहीं कर सकते। तो वो चोइसी उनको बताती नहीं है और वहाँ से चली जाती है। young woo जाके अटॉर्नी जैंग को काफ़ी सारी ऐसे केस से रिलेटेड बातें बता रही होती है, जिन्हें सुन के अटॉर्नी जैंग काफ़ी गुस्सा हो जाते हैं। वो कहते हैं कि जब मैंने तुमसे कहा ही नहीं है कि तुम इस सब बारे में रिसर्च करो तो तुम क्यों कर रही हो? अगर तुम्हें मेरे साथ काम करना है तो जितना मैं कहूँ उतना ही करना है, अपना दिमाग नहीं चलाना है। तो जिससे young woo काफ़ी कंफ्यूज हो जाती है कि वो क्या करे। इस चक्कर में young woo अटॉर्नी जुंग से मिलती है, जिनकी सर्जरी अच्छी हो गई थी। वो उनसे पूछती है कि अब मैं क्या करूँ। जब अटॉर्नी जुंग ये सब सुनते हैं तो वो कहते हैं कि इस टाइम तो यही अच्छा है कि तुम उसके ज़्यादा सामने मत आओ, ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अगर तुम्हें कुछ चीज़ें आ रही हैं तो अपने कलीग्स से डिस्कस कर लो, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। कोर्ट रूम में अटॉर्नी जैंग स्टार्टिंग करते हैं ये बताने से कि स्पीयर फिशिंग क्या होती है और वो इसी बारे में सब कुछ बता रहे होते हैं। तो जज कहता है कि यहाँ पे जितने लोग हैं सबको ये सब पता है, तो प्लीज़ अपना केस स्टार्ट करो। तो अटॉर्नी जैंग वही कहते हैं कि ये 300 बिलियन वॉन तो बहुत ज़्यादा चार्ज हो जाएगा। तो दूसरी साइड से वकील कहती हैं कि लॉ के हिसाब से बिल्कुल ठीक है, क्योंकि पिछले साल कंपनी ने 30 ट्रिलियन वॉन की सेल की, तो उस हिसाब से 3% तो 900 बिलियन वॉन होता, मगर उन पे 300 बिलियन वॉन का ही चार्ज लगाया गया है, तो ये फिर भी बहुत ठीक है। और फिर कंपनी की वजह से 400 मिलियन कोरियन यूज़र्स की फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स लीक हुए हैं, तो इतना तो कंपनी को देना बनता है। क्योंकि कोर्ट रूम में काफ़ी सारे रिपोर्टर्स भी थे तो बहुत सारे आर्टिकल छप जाते हैं। फिर दिखाते हैं हैनबेडा लॉ फर्म में पता चलता है कि रॉन कंपनी के ख़िलाफ़ एक class action law suit file कर दिया गया है। इस लॉ सूट के हिसाब से कंपनी को अपने हर एक यूज़र को वन लाख वॉन देना पड़ेगा और उन सब फोर्टी मिलियन यूज़र्स का केस लड़ रहा है टेसन लॉ फर्म, जिसे सुन के कंपनी का सीईओ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। वो कहता भी है अगर हमें इतना ज़्यादा फ़ाइन देना पड़ा तो हम तो बैंकरप्ट हो जाएंगे, हमारी कंपनी बर्बाद हो जाएगी। वो अटॉर्नी जैंग से बात करता है कि क्यों ना हम जज को थोड़ा ब्राइब कर दें, थोड़ी रिश्वत विश्वत दे के हमारा कुछ काम चल जाए। तो वो लोग एक डिनर प्लान करते हैं, बट वहाँ पे जज बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। इस वजह से नेक्स्ट डे अटॉर्नी जैंग चोइसी उनको खड़ा कर देता है केस रिप्रेजेंट करने के लिए, मगर तब भी कोई उनसे रिज़ल्ट आ नहीं पा रहा था, जिस वजह से कंपनी के सीईओ बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था। वो सबके सामने आके खड़ा हो जाता है और अपनी प्रॉब्लम्स गिनाने लगता है और फिर बाद में सबके सामने ही साइनाइड खा लेता है, जिसे देख के कोर्ट में बहुत ज़्यादा हलचल हो जाती है। young woo भी बहुत ज़्यादा पैनिक करने लगती है, जुनू उसको देखता भी है बट फिर वो उसकी हेल्प नहीं करता क्योंकि उनके बीच में आजकल चल क्या रहा था, उनका ब्रेकअप हो गया था। फिर सीईओ को हॉस्पिटल लेके जाया जाता है, इतनी बड़ी न्यूज़ बन गई थी और हैनबेडा लॉ फर्म के अटॉर्नीज़ अंदर ही खड़े थे और वो देखते हैं कि बाहर कितने सारे रिपोर्टर्स हैं। अटॉर्नी चैंग कहते हैं कि और क्या करना है, बस चुपचाप हमें निकल जाना है। और जैसे वो रिपोर्टर्स के बीच में जाते हैं वो चारों तरफ से घिर जाते हैं। अटॉर्नी चैंग तो अंदर ही छुप गए थे और वहाँ पे वो तीनों रिपोर्टर्स के बीच फंस गए थे। वहाँ पे फिर jun hoo गाड़ी लेके आ भी जाता है बट अटॉर्नी जैंग चुपके से आगे गाड़ी में घुस जाते हैं और कहते हैं कि चलो गाड़ी चलाओ, और वो उन तीनों अटॉर्नीज़ को बैठने भी नहीं देते। दिखाते हैं वो तीनों जैसे तैसे अपनी जान बचा के पहुंच जाते हैं किमन के रेस्टोरेंट में। वहाँ पे young woo को एकदम से आइडिया आता है, उसको याद आता है कि हैकिंग तो एक दिन पहले ही शुरू हो गई थी, क्योंकि जो लॉ चेंज हुआ है इस सबसे रिलेटेड वो जनवरी नाइनटीन्थ को हुआ था और हैकिंग तो जनवरी एटीन्थ के रात में ही शुरू हो गई थी। इसका मतलब ये है कि एक्ट चेंज होने से पहले ही उनकी हैकिंग शुरू हो गई थी, तो फिर पुराने एक्ट के हिसाब से ही उनको फ़ाइन करना चाहिए। फिर इस खबर को लेके वो अटॉर्नी जैंग के पास जाते हैं तो अटॉर्नी जैंग उनसे कहता है कि इन्फॉर्मेशन तो उसी दिन लीक हुई ना जिस दिन लॉ बदला था, बट यंग वो उसके साथ आर्ग्यू करने लगती है और उसको अपना मतलब बात बता रही थी, बट जिस वजह से अटॉर्नी जैंग और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और फिर कह देता है young woo को कि तुम इस केस से बाहर जा रही हो, उसको निकाल देता है। तो इसी उनसे ये देख के रहा नहीं जाता, वो भी young woo के लिए खड़ी होने वाली थी मगर उसको अटॉर्नी क्विन रोक लेते हैं। वो उससे कहते हैं कि young woo हमसे बहुत डिफरेंट है, बट हमें तो अपने सीनियर्स के सामने थोड़ा झुक के ही रहना पड़ेगा ना। वैसे चोइसी उनको पता था कि वो ठीक बोल रहा है, मगर फिर भी वो उससे कहती है कि कभी कभार ज़िंदगी में ब्रेव भी बन जाना चाहिए, ऐसे लोग उसको पसंद आते हैं। शाम को जब young woo घर जा रही थी तो जुनू उसका वेट कर रहा था। वो उससे पूछ लेता है कि क्या रीज़न है कि जिस वजह से उसने ब्रेकअप कर लिया, तो वो बता देती है सारी सच्चाई जो उसने मन में छिपा रखी थी। young woo एक ऐसे इंसान है कि उसके लिए कोई ना कोई चाहिए जो उसका ध्यान रख सके। और फिर बात ये भी तो है कि young woo जिनके साथ होती है वो लोग लोनली फील करने लगते हैं। young woo वही बातें बोलती है जो उसकी बहन ने वहाँ पे बोली थी जेजू आइलैंड पे, तो इसलिए वो बिलीव करती थी कि जुनू उसके साथ खुश नहीं रह सकता, वो बहुत लोनली फील करेगा। और इस तरीके से young woo बहुत हार्ट ब्रेकिंगली डिस्क्राइब करती है कि क्यों वो एक साथ नहीं रह सकती, और बेचारा जुनू चुपचाप सुनता रहता है। नेक्स्ट डे कोर्ट में दिखाते हैं अटॉर्नी जैंग कुछ भी अच्छे से डिबेट नहीं कर पा रहे थे कोर्ट में और वो अपना स्टेटमेंट एंड कर देते हैं। पर चोइसी उनसे ये देखा नहीं जाता और वो सारी बातें जो young woo ने पॉइंट आउट की थी वो सारी बातें बता देती है, जिसे सुन के अटॉर्नी जैंग और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो चोइसी उनसे भी कहता है कि चुप रहो वरना तुम्हें भी मैं इस केस से निकाल दूँगा। तो फिर इसको देख के अटॉर्नी क्विन खड़ा हो जाता है और फिर वो सारी बातें पॉइंट आउट करने लगता है, जिससे चोइसी उन भी सरप्राइज हो जाती है कि अटॉर्नी क्विन ने क्या करा, और जज भी उनकी बातों से इम्प्रेस्ड हो जाता है और ये रीज़न एक्सेप्ट कर लेता है, जिससे उनको हेल्प मिलती है इस ट्रायल को जीतने में। फिर दिखाते हैं सीईओ हैन young woo के फादर से मिलने आई होती हैं और वो उसे कहती हैं कि young woo को कुछ दिनों के लिए यहाँ से ले जाओ, क्योंकि जैसे ही आर्टिकल पब्लिश होगा तो यहाँ पे बहुत कुछ बदल जाएगा। young woo के फादर बहुत दुखी थे, वो कहते हैं कि जैसे ही वो आर्टिकल पब्लिश होगा young woo को कहीं जॉब भी नहीं मिलेगी। बट सीईओ हैन भी कह देती हैं कि तुमने मुझसे प्रॉमिस किया था कि मैं एक बार young woo को यूज़ कर सकती हूँ, तो प्लीज़ अपने प्रॉमिस से हटो मत। फिर लास्ट में दिखाते हैं वो हैकर जिसने ये सब कुछ किया, जो अभी तक पकड़ा नहीं गया है, और वो और कोई नहीं, वो निकलता है टेसुमी का बेटा। और यहीं पे ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। तो अब बस लास्ट एपिसोड बचा है और उसी में ये सारी स्टोरी ख़त्म करने वाले हैं। और जहाँ तक ये एंड he है, क्योंकि स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी, सीईओ हैन ने young woo को जॉब दी थी और उन्होंने young woo को इसलिए जॉब दी थी क्योंकि वो यूज़ कर सके young woo का, और वो अब टाइम आ गया है, तो सीरीज़ भी फिनिश होने वाली है। अगर आपको ये पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.